हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस Video में मैं डिस्कस करने वाला हूं warts यानी कि मस्सों के बारे में। स्पेशली इस Video में हम genital warts के बारे में डिस्कस करेंगे। आज की इस Video में मैं डिस्कस करने वाला हूं कि genital warts बार बार यानी कि एक बार ठीक होने के बाद दोबारा क्यों निकल जाते हैं। इसके अलावा कौन-कौन सी ऐसी मेडिसिन है जो इन मस्सों को पूरी तरीके से यानी कि परमानेंट क्योर के लिए बहुत ही इफेक्टिव होती है और कितने समय तक इन मेडिसिन का सेवन हमें करना चाहिए। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस Video को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, आज की इस Video में आगे बढ़ने से पहले मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि इस Video में मैं कुछ आपके genital warts से रिलेटेड क्यूरीज को डिस्कस करने वाला हूं, क्योंकि इससे पहले की वीडियोस में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि ये मस्से क्यों होते हैं, क्या इनके लक्षण देखने को मिलते हैं। तो इसलिए आज के इस Video में मैं इन टॉपिक्स के ऊपर ज़्यादा कवर नहीं करूंगा। इस Video में मैं मेडिसिन पार्ट पे डिस्कस करने वाला हूं। आपको मैं शॉर्ट में बता दूं कि जब हमारे बॉडी के किसी पार्ट में स्किन का ओवरग्रोथ हो जाता है जो अनइवन पैटर्न में हो सकता है, इसी को मस्से बोलते हैं। और अगर बात करें genital warts की तो ये यूजुअली नॉर्मल यानी कि कॉमन warts के कंपेयर में ज़्यादा तेजी से फैलते हैं और ये ज़्यादा जिद्दी होते हैं। जिद्दी इन the sense कि ऐसे warts जल्दी नहीं जाते हैं और अगर एक बार चले गए तो आपकी कुछ गलतियों की वजह से ये दोबारा भी निकल सकते हैं। अगर हम इस genital warts के कारण की बात करें तो ये एचपीवी वायरस की वजह से होता है, यानी कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। और ये एचपीवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसमिट भी कर सकता है। ज्यादातर केसेज में ये genital warts सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होते हैं। ये genital warts यूजुअली ग्रे या फिर व्हाइटिश कलर में कॉलीफ्लावर शेप में दिखाई देते हैं। कुछ केसेज में ये धागे की तरह क्लस्टर्स में छोटे-छोटे दाने के रूप में भी निकल सकते हैं। कुछ पेशेंट की हमें इंस्टाग्राम पे और कमेंट बॉक्स में क्यूरीज मिल रही थी कि genital warts एक बार क्योर हो जाने के कुछ समय बाद दोबारा से निकल आ रहे हैं। तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि ये warts होने का मेजर रीजन होता है एचपीवी वायरस, और ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसमिट भी कर सकता है। और ये genital warts mostly sexually transmitted होते हैं। ऐसे में अगर आपको genital warts हुआ है और किसी मेडिसिन से एक बार ठीक हो जाए, लेकिन दोबारा जब आप अपने पार्टनर के साथ फिजिकल रिलेशन बनाते हैं तो दोबारा से ये वायरस आप में ट्रांसमिट कर जाता है और इसी की वजह से कुछ समय बाद genital warts बार-बार देखने को मिल सकता है। ऐसे में हम लोग सजेस्ट करते हैं कि अगर आप genital warts से सफर कर रहे हैं तो अपने ट्रीटमेंट के साथ-साथ अपने पार्टनर की भी प्रॉपर डायग्नोसिस कराएं और जरूरत लगने पे आपका डर्मेटोलॉजिस्ट आपको और आपके पार्टनर दोनों का ही ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकता है।
वैसे तो किसी भी प्रकार के genital warts में किसी भी तरीके का फिजिकल डिस्कम्फर्ट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन कुछ केसेस में इन warts में हल्की इचिंग्स यानी कि खुजली हो सकती है। लेकिन इसके अलावा अगर किसी पेशेंट के इन warts में तेज दर्द हो रही है, इसमें से पस निकलता है या फिर इन warts का साइज काफी तेजी से बड़ा हो रहा है जो लंप की तरह दिखाई देता है, तो आपको अपने डॉक्टर से जरूर मिलना चाहिए। ऐसे पेशेंट को ओवर द काउंटर रैंडमली किसी मेडिसिन का सेवन नहीं करना चाहिए। तो आइए अब हम इन genital warts के परमानेंट ट्रीटमेंट के बारे में जान लेते हैं। इस ट्रीटमेंट वाले पार्ट पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अपने वीडियोस में मैं कोई भी मेडिसिन बताता हूं तो वो बेसिक यूज के लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन होती है, और जिन मेडिसिन्स का मैं डिस्कस कर रहा हूं इसको ऑलरेडी हमने अपने पिछले warts और genital warts के वीडियोस में भी बताए हुए हैं। और ये तीनों ही होम्योपैथिक मेडिसिन है, क्योंकि warts के केस में होम्योपैथिक का बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। और हमने अपने पिछले वीडियोस में भी इन मेडिसिन्स का डिस्कस किया था, जिनमें से एक है वॉटेक्स क्रीम, दूसरा है वॉटेक्स ड्रॉप और तीसरा है वीजल की वॉटिलेक्स टैबलेट। अगर इन मेडिसिन्स के यूजेस की बात करूं तो इनमें से वॉटेक्स क्रीम एक्सटर्नल एप्लीकेशन करने वाली मेडिसिन है। इस वॉटेक्स क्रीम को इफेक्टेड बॉडी पार्ट के ऊपर अप्लाई करनी होती है। इसके अलावा वॉटेक्स ड्रॉप और वीजल वॉटिलेक्स टैबलेट ओरल यूज की मेडिसिन है। लेकिन कई बार कई व्यूअर्स हमें इंस्टाग्राम पे मैसेजेज और कमेंट करके पूछते हैं कि क्या एक ही साथ उनको ये तीनों ही मेडिसिन लेनी है। तो मैं बता दूं कि इनमें से एक मेडिसिन तो एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए है और रेस्ट जो दो मेडिसिन ओरल यूज के लिए है ये एक ही साथ लेनी है कि नहीं, ये आपके फिजिकल कंडीशन और आपके डॉक्टर पे डिपेंड करता है। वो जरूरत लगने पे किसी तीसरी मेडिसिन को भी आपको सजेस्ट कर सकता है, क्योंकि कमेंट बॉक्स में या फिर इंस्टाग्राम मैसेजेज पे ये बता पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि आपको कौन-कौन सी या फिर और कितनी मेडिसिन सेवन करनी चाहिए। अब अगर बात करें कि इन मेडिसिन्स का सेवन करने से कितने समय बाद आपको genital warts से छुटकारा मिल सकता है, तो ये भी पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, क्योंकि कुछ पेशेंट में 10 टू 15 डेज में ही काफी इफेक्टिव रिजल्ट मिलते हैं, वहीं किसी दूसरे पेशेंट में 20 से 30 दिनों में भी रिजल्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आपके केस में genital warts बहुत ही पुराना है और काफी ज्यादा क्लस्टर्स में निकल रहे हैं तो ऐसे में आपको डॉक्टर से सजेस्ट करके ही कोई भी मेडिसिन का सेवन करना चाहिए, क्योंकि आपके डॉक्टर कुछ टेस्ट भी आपको करा सकते हैं, जैसे कि V D R L S T Ds, H I V one and two. इसके अलावा और भी कई सारे ऐसे टेस्ट होते हैं जिसको देखने के बाद ही आपके डॉक्टर प्रॉपर मेडिसिन आपको सजेस्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा काफ़ी सारे व्यूअर्स की इन मेडिसिन को लेकर क्यूरी होती है कि ये उनको ओवर the counter नहीं मिल रही है, तो ऐसे में इन मेडिसिन्स को ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैं Video के नीचे डिस्क्रिप्शन में और Video के नीचे कमेंट बॉक्स में पिन करके डाल दे रहा हूं। वहां से भी आप इन मेडिसिन्स को चेक कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि इस Video में आपको genital warts के ऊपर प्रॉपर और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन मिली होगी। ये Video अच्छी लगी है तो इस Video को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बनने वाले बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।